दोस्तों कीवोर्ड में सबसे टॉप में होती है F1 to F12 function keys और इनका इस्तमाल बहुत सारे लोग नहीं जानते F1 help के लिए यूज़ता है F2 rename के लिए यूज़ता है कोई भी file या folder rename करना है तो उसे select करके F2 प्रेस कीजिए F3 shift के साथ use कीजिए word के अंदर मतलब जब आप कोई sentence को select करके shift F3 प्रेस करते हो तो वो change case होता है capital to small small to capital F4 आप alt के साथ प्रेस कीजिए F4 कोई भी software को बंद करने के लिए alt F4 exit F5 word और Excel के अंदर आप F5 प्रेस करते हो तो go2 का option आजाता है कोई भी page पे jump करने के लिए F6 chrome browser में F6 प्रेस करते हो तो आप अलग-अलग tab में switch होते हो जैसे आप tab से search bar में shift होना चाते है या फिर नीचे page पे shift होना चाते हो तो F6 आप प्रेस कर सकते है F7 spelling and grammar के लिए इस्तमाल किया जाता है F8 Excel में extend selection के लिए use किया जाता है F9 Excel में press करते हो तो function calculate करने के लिए help होता है F10 यूज होता है tab के लिए F10 बड़न प्रेस करके भी इन tab को activate कर सकते है F11 यूज होता है Excel में chart insert करने के लिए F12 save ads के लिए use होता है ये tips सची लगी तो like, share और comment कर देना subscribe भी कर